नमस्कार, मैं Basanti Sahu मॉम्स किचन में आपका स्वागत करती हूँ।
मैं इस चैनल में आपके लिए बहुत ही यूनिक और इजी रेसिपी लेकर आती हूँ। अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने के लिए। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी लेकर आऊँ तो सबसे पहले वो आपको मिले। आज जिस पत्ती के बारे में हम बात कर रहे हैं इसे बोलते हैं पत्थर चट्टा और ब्रायोफिलम बोलते हैं और पर्ण बीज और भस्माक पत्र। इसका पहचान है, इसका पत्ती है, ये थोड़ा कठिन रहता है और ये देखिए कटा कटा हुआ है और इसका स्वाद सुबह खट्टा रहता है, दोपहर में कसैला रहता है और शाम को स्वाद इसका कुछ भी नहीं रहता है। और इस प्रकार इसका पहचान है। और इसको लगाने के लिए हम इसका पत्ती में मिट्टी डाल देते हैं तो पत्ती से भी पेड़ निकल जाता है और इसको काट के, इसका डगाली को काट के लगाते हैं तो वो भी पेड़ लग जाता है और इसके बीज से भी लगता है। ये पेड़ आसानी से लग जाता है। ये औषधीय गुण से भरपूर रहता है। ये पथरी के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसका तीन पत्ती खा लेते हैं तो तीन पत्ती में ही पथरी का जो रहता है गाल ब्लेडर, किडनी सब में वो साफ़ हो जाता है पेशाब द्वारा। और इसका यदि पकोड़ा बना के खाते हैं इस प्रकार पत्ती निकाल के, तो पकोड़ा खाने से गैस का पता ही नहीं चलता है। गैस यदि बनता हो किसी को पकोड़ा खाने के बाद में, तो आप इसको डालकर पालक भाजी की तरह डाल के बनाएंगे पकोड़ा तो गैस नहीं बनता है। तो इसलिए इसे भस्मक पत्र भी बोलते हैं। और इसका हम अच्छी तरह से इसको ला के तोड़ के डंठल निकाल दिए हैं और इसको बारीक काट लेंगे। अच्छी तरह से धो भी लिए हैं और इस प्रकार से बारीक काट के तैयार कर लिए हैं। अब इसका पत्ती को पकोड़ा बनाने के लिए एक बाउल में 1 कप बेसन ले लेते हैं और 1 चम्मच जीरा पाउडर, 1 चम्मच नमक, आप स्वाद अनुसार ले सकते हैं नमक, और आधा चम्मच इसमें खाने का सोडा। और इसको पानी में थोड़ा-थोड़ा करके इसको बैटर बनाएंगे और इस प्रकार से, और फिर थोड़ा पानी डाल देंगे। इस प्रकार मिक्सर से हम 5 मिनट इसे फेंटेंगे। इससे पकोड़ा बहुत हल्का बनता है। और यदि आप हाथ में भी फेंटना चाहें तो हाथ में भी फेंट सकते हैं, लेकिन इस प्रकार 5 मिनट फेंटना है। देखिए कलर चेंज हो गया। अब इसमें कटा हुआ पर्ण बीज का जो पत्ती है उसे डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। और बचा हुआ है उसे और डाल देते हैं, जब पत्ती कट के इसे भी डाल देते हैं और इसे भी मिक्स कर लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करके इसे 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। पत्थर चट्टा को यदि खाली पेट खा लेते हैं 3 पत्ता रोज़, तो पथरी गाल ब्लेडर का जो स्टोन है जिसे पथरी बोलते हैं वो भी साफ़ हो जाता है पेशाब द्वारा और गैस के लिए भी बहुत अच्छा है। तो ये 10 मिनट के लिए इसे ढक के रख देते हैं। चलिए तैयार हो गया और तेल गरम कर लिए हैं और गैस को मीडियम स्लो में रखना है और कम से कम इसे बनाते तक मीडियम में ही रखना है, बाद में फुल कर सकते हैं। और ज़्यादा गर्म रहता है तेल तो पकोड़ा जल जाता है, अंदर से पक नहीं पाता है, जो पाचन क्रिया में बहुत प्रॉब्लम होती है। और यदि बहुत ज़्यादा स्लो रहता है और तेल कम गरम रहता है तो पकोड़े चपटे हो जाते हैं। तो हमें तेल का ध्यान रखना है। देखिए गोल्डन ब्राउन होते तक पका लिए हैं। अब इसे सभी पकोड़ा को निकाल लेते हैं। इस प्रकार से हमारे पकोड़े तैयार हो गए और दोबारा जो बचा है उसे भी डाल देते हैं। और आप चम्मच से भी डाल सकते हैं और हाथ से भी डाल सकते हैं, जिसमें आपको आसानी लगता है आप पकोड़ा बना सकते हैं। देखिए अब इस प्रकार से पकोड़ा बन के तैयार हो गया है। यदि हम औषधीय पत्तों का उपयोग करते हैं तो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है और खाने के लिए भी हमें स्वादिष्ट मिल जाता है पकोड़ा खाने के लिए। तो इस प्रकार से पर्ण बीज का, जिसे पत्थर चट्टा बोलते हैं, इसका भी पकोड़ा बनाइए, खाइए। और गोल्डन ब्राउन होने लग गया है, अब इसे निकाल लेते हैं और इसे टोमेटो सॉस के साथ भी खा सकते हैं। और इसका स्ट्रक्चर देखिए पकोड़े का बहुत ही जालीदार बना है, हल्का बना है। और इसे टोमेटो सॉस के साथ खा सकते हैं और टमाटर चटनी के भी साथ खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और गैस भी नहीं बनता है। और यदि मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।